जय हिंद दोस्तों, मैं हूं अनूप और आप सब लोग देख रहे हैं ग्लोबल कॉन्फ्लिक्ट। दोस्तों, इंडिया और चाइना के झड़प के दरमियान एक तरीके से चाइना द्वारा पाकिस्तान का भी भरपूर इस्तेमाल करने का प्रयास किया गया, चाहे वो पाकिस्तान द्वारा कश्मीर के दूसरे बॉर्डर मतलब लाइन ऑफ कंट्रोल में सीज फायर वायलेशन को बढ़ा देने का कार्रवाई हो या फिर आतंकी घुसपैठ को बढ़ाने का कार्रवाई हो, हर तरीके का हथकंडे को चाइना और पाकिस्तान द्वारा अपना लिया गया। पर अब सुनने को आ रहा है कि इस दरमियान चाइना द्वारा पाकिस्तान के अंदर अपने फाइटर एयरक्राफ्ट और बड़े संख्या में Troops भी भेजा गया। दोस्तों, आज के वीडियो के सबसे पहले हिस्से में मैं आपको बताऊंगा कि क्यों चाइना ने पाकिस्तान के अंदर इतना बड़ा संख्या का डिप्लॉयमेंट किया, जबकि वीडियो के दूसरे हिस्से में आपको बताऊंगा कि कैसे जल्द से जल्द भारत इंडिजीनियस हथियारों को अपने बेड़े में शामिल करने के लिए प्लेस किया एक बहुत बड़ा ऑर्डर। तो जानने के लिए वीडियो के आखिर तक बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कीजिए। दोस्तों, चाइना के people liberation army air force के तरफ से दिया गया एक स्टेटमेंट के मुताबिक चाइना द्वारा अपने Troops और फाइटर एयरक्राफ्ट का डिप्लॉयमेंट इंडिया के गुजरात से लगे हुए बॉर्डर के नजदीक एक पाकिस्तानी एयरबेस में किया गया है। चाइना के एयरफोर्स के स्टेटमेंट के मुताबिक यह डिप्लॉयमेंट असल में दोनों देशों का एक बायलैटरल एक्सरसाइज के लिए है, जो दोनों देशों के ऑपरेशनल रेडीनेस और कॉम्बैट प्रिपेयर्डनेस को परखने के लिए भी है। दोस्तों, इस एक्सरसाइज का नाम रखा गया है China Pakistan joint air force exercise Shaheen nine. China के तरफ से इस एक्सरसाइज को लेकर ज्यादा कुछ डिटेल जारी नहीं किया गया है और ना ही बताया गया है कि कितने डिप्लॉयमेंट पाकिस्तान में किया गया है। पर चाइना का ये कहना है कि ये एक्सरसाइज दिसंबर महीने के अंत में होगा। दोस्तों, आपके जानकारी के लिए बता दूं कि इंडिया और चाइना के लद्दाख में झड़प के दरमियान इस तरीके के बड़े एक्सरसाइज खास करके इंडिया से लगे हुए बॉर्डर रीजन में करना और खास करके इसमें पाकिस्तान जैसे देश को शामिल करना ये दर्शाता है कि पाकिस्तान का सहारा लेते हुए चाइना भारत को दोनों तरफ से घेरने का भरपूर प्रयास कर रहा है। दोस्तों, इस स्टेटमेंट में यह भी कहा गया है कि दिसंबर के अंत तक जैसे भी करके इस एक्सरसाइज को अंजाम देना है, क्योंकि पाकिस्तान और चाइना चाहता है कि ये एक्सरसाइज 2020 में ही हो। पिछले साल ये एक्सरसाइज 2019 में सितंबर महीने में चाइना में हुआ था, जिसमें दोनों देशों का करीबन 50 से भी अधिक एयरक्राफ्ट पार्टिसिपेट किए थे। इसी वजह से उस एक्सरसाइज को चाइना में तब के समय के सबसे बड़े एक्सरसाइज का भी दर्जा दिया गया था। इवन दोस्तों, एक डी आर्ट नामक ट्विटर हैंडल द्वारा भी हाल ही में ट्वीट करते हुए बताया गया कि पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर से लेके पाकिस्तान के सिंध तक चाइनीज एयरफोर्स के एक Y twenty heavy lift aircraft को स्पॉट किया गया, जबकि उस एयरक्राफ्ट के ही पाथ को फॉलो करते हुए और एक अननोन एयरक्राफ्ट को भी स्पॉट किया गया। दोस्तों, माना जा रहा है कि ये एयरक्राफ्ट सब पाकिस्तान में चाइनीज एक्टिविटी को बढ़ाने के लिए चाइनीज एयरफोर्स द्वारा भेजा गया है, जिनमें कुछ Troops ऐसे भी होंगे जो इस एक्सरसाइज में पार्टिसिपेट करेंगे। दोस्तों, इसके अलावा संदेह तो इस बात को लेके भी है कि जिस तरीके से चाइना द्वारा अपने फाइटर एयरक्राफ्टों को लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल के नजदीक डिप्लॉय किया गया है और जिस तरीके से चाइना आए दिन अपने फाइटर एयरक्राफ्टों को लेके लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल के नजदीक एक्सरसाइजेस कर रहा है, उसके बाद पाकिस्तान के अंदर इतना डिप्लॉयमेंट ये भी दर्शा रहा है कि चाइना भारत को दोनों तरफ से घेरने का भरपूर प्रयास कर रहा है। दोस्तों, इवन आपके जानकारी के लिए बता दूं कि पाकिस्तान के जो भोलारी एयरबेस में दोनों देशों के तरफ से ये एक्सरसाइज किया जाएगा, ये भारत के बॉर्डर के काफी नजदीक है और इसे 2017 के दिसंबर महीने में ही बनाया गया था।
दोस्तों, भोलारी एयरवेज को लेकर कुछ महीने पहले पाकिस्तानी एयरफोर्स के चीफ के द्वारा भी बयान देते हुए बताया गया था कि ये पाकिस्तान के लिए काफी ज्यादा सिग्निफिकेंट इसलिए भी है क्योंकि ये पाकिस्तानी एयरफोर्स के रेडीनेस को मजबूत करेगा, साथ में समुद्र के ऊपर भी पाकिस्तानी एयरफोर्स के पकड़ को मजबूत करेगा। भोलारी एयरवेज को लेकर पाकिस्तान के अंदर ही मीडिया में भी चर्चा करते हुए कई बार बताया जा चुका है कि इस एयरवेज को सी पैक के प्रोटेक्शन के लिए बनाया गया है, मतलब साफ साफ इस एयरवेज के कंस्ट्रक्शन के ऊपर भी चाइना के हाथ दिख रहा है। दोस्तों, सी पैक के नाम पे और सी पैक के सुरक्षा के नाम पे पाकिस्तान के अंदर चाइना द्वारा कई सारे मिलिट्री प्रोजेक्टों में काम किया जा रहा है जो असल में पाकिस्तान के हाथ में नहीं बल्कि चाइना के हाथ में है। चाइना इस तरीके के मिलिट्री ठिकाने खास करके एयरबेसेस और पोर्ट्स का इस्तेमाल भारत के खिलाफ भारत को घेरने के लिए करने का प्रयास कर रहा है, जिनमें ग्वादर पोर्ट से लेके ये भोलारी एयरबेस तक शामिल है। जबकि चाइना और पाकिस्तान के इस तरीके के मंसूबे को काउंटर करने के लिए भारत की तरफ से बड़े मात्रा में तैयारी भी किया हुआ है और भारत भी अपने एयरफोर्स को फुल अलर्ट में रखा है। दोस्तों, दोनों देशों के एयरफोर्स की तरफ से अगर कोई भी एक्टिविटी करने का प्रयास किया जाएगा तो फिर से इन दोनों देशों को खामियां भुगतना पड़ेगा, क्योंकि भारत के एयरफोर्स दोनों देशों को एक साथ काउंटर करने का क्षमता रखता है। दोस्तों, ये तो था एयरफोर्स का रेडीनेस। अब चलिए जानते हैं Indian Army के लिए कौन सा नया हथियार को इमरजेंसी बेसिस पे बड़े मात्रा में खरीदने का तैयारी किया जा रहा है। दोस्तों, कल ही मैं आप लोगों को एक वीडियो में बताया था कि इंडिया अपने ATAGS को फिर से ट्रायल कर रहा है। पिछले बार के ट्रायल के फेलियर के दो महीने के अंदर ही फिर से ट्रायल के लिए तैयार कर लेना यह दर्शाता है कि ATAGS में बड़ा कोई फेलियर नहीं था, बल्कि माइनर फेलियर के वजह से ही पिछले ट्रायल को रोका गया था। और धनुष के बाद ATAGS के जोरदार ट्रायल ये भी दर्शाता है कि Indian Army के लिए इन हथियारों को जल्द से जल्द बड़े मात्रा में तैयार करना भी शुरू कर दिया जाएगा। और दोस्तों, चाइना के साथ झड़प को देखते हुए आर्मी को शॉर्ट टाइम फ्रेम में कम से कम 400 आधुनिक आर्टिलरियों का जरूरत है जो चाइना से लगे हुए बॉर्डर के नजदीक डिप्लॉय किया जा पाए। जबकि खुशखबरी तो ये है कि DRDO की तरफ से इस जरूरत को देखते हुए तुरंत जवाब दिया गया और DRDO के कहने के मुताबिक DRDO इन 400 गनों के जरूरतों को पूरा करने के लिए इमरजेंसी बेसिस पे 200 ATAGS गन को 18 से 24 महीने के अंदर आर्मी को सप्लाई कर सकता है। दोस्तों, आर्मी द्वारा अपने जरूरतों को देखते हुए इसराइल से भी बड़े मात्रा में आर्टिलरी गन को खरीदने का बात कहा जा रहा है, लेकिन इन आर्टिलरी गनों को भारत में मैन्युफैक्चर करने के लिए मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटीज को तैयार करने में समय लग सकता है। पर DRDO का कहना यह भी है कि भारत द्वारा निर्मित एडवांस टोड आर्टिलरी गन सिस्टमों को जल्द से जल्द DRDO सप्लाई शुरू कर सकता है। चाइना के साथ मई महीने से झड़प के दरमियान आर्टिलरियों का रिक्वायरमेंट काफी ज्यादा बढ़ चुका था और इसीलिए ही भारत द्वारा इसराइल के साथ एक मेक इन इंडिया समझौते के तहत पुराने पड़े हुए एक बहुत लंबे डील को कंप्लीट किया गया है। दोस्तों, इस डील के तहत इसराइल के ट्रक माउंटेड आर्टिलरियों को भारत में निर्माण किया जाएगा और इन्हीं आर्टिलरियों को चाइना के खिलाफ बॉर्डर में डिप्लॉय करने का बात भी कहा गया है। पर दोस्तों, फैसिलिटीज को डेवलपमेंट करना और फिर इसे मैन्युफैक्चर करते हुए Indian Army के हवाले करने में लंबे समय का इंतजार करना पड़ सकता है। DRDO के अधिकारियों का ये भी कहना है कि ATAGS एक आधुनिक लॉन्ग रेंज आर्टिलरी है जो अपने लॉन्ग रेंज होने के साथ साथ पिन पॉइंट एक्यूरेसी के लिए काफी महत्व रखता है।
इन आर्टिलरियों को दूसरे किसी भी देश से खरीदे हुए आर्टिलरियों के साथ कंपेयर किया जा सकता है। इवन इनके पास ऐसा कुछ फीचर्स है जो अन्य आर्टिलरियों के पास नहीं है। दोस्तों, इवन आपके जानकारी के लिए बता दूं कि ATAGS को दुनिया के सबसे लॉन्ग रेंज आर्टिलरियों में गिना जाता है। ये करीबन 50 किलोमीटर दूर तक अपने टारगेट को पिन पॉइंट एक्यूरेसी के साथ हिट कर सकता है। पर सितंबर महीने के ट्रायल के दरमियान जो फेलियर हुआ था उसके बाद डिफेंस चीफ जनरल बिपिन रावत के द्वारा भी बताया गया था कि ये फेलियर थोड़ा विफलता तो है, लेकिन ये हमारे हौसले को कम नहीं कर सकता। आधुनिकीकरण और इंडिजिनाइजेशन दोनों को ही भारत द्वारा महत्व दिया जा रहा है, इसीलिए आर्म फोर्सेस के जरूरतों को जितना हद तक हो सके उतना इंडिजीनियस इक्विपमेंटों के द्वारा पूरा किया जा रहा है और आर्म फोर्सेस को आधुनिक करने के लिए काफी तेज गति से काम किया जा रहा है। फलस्वरूप DRDO और अन्य रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन के तरफ से आधुनिक हथियारों का निर्माण बहुत तेज गति से किया जा रहा है और इनका परीक्षण भी आए दिन किया जा रहा है। अहमदनगर में इन आर्टिलरी गनों का फिर से ट्रायल शुरू किया गया और ये दर्शाता है कि फेलियर से हम पीछे नहीं हटेंगे, बल्कि उसे ठीक करते हुए हम तेज गति से आगे बढ़ेंगे। दोस्तों, ATAGS के अलावा आर्मी के तरफ से बड़े मात्रा में धनुष आर्टिलरियों का भी ऑर्डर देने का बात कहा जा चुका है और इन आर्टिलरियों के बेस पे कुछ अन्य आधुनिक इक्विपमेंटों को भी निर्माण किया जाएगा, जिनमें सेल्फ प्रोपेल आर्टिलरी और ट्रक माउंटेड आर्टिलरी भी शामिल है और उन्हें भी बड़े मात्रा में इंडियन आर्म फोर्सेस के तरफ से खरीदा जाएगा। दोस्तों, ये जो 400 आर्टिलरियों का रिक्वायरमेंट के बारे में बताया गया है, ये सिर्फ एक शॉर्ट रिक्वायरमेंट है, जबकि Indian Army के मॉडर्नाइजेशन और आर्टिलरी डिवीजन को और मजबूत करने के लिए 3 से चार हजार नया आधुनिक और इंडिजीनियस आर्टिलरियों को खरीदा जाएगा। तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो उसे लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।